राजनीतिक गलियों में कदम रखते ही किरण बेदी आरएसएस के रंग में रंगती हुई नजर आ रही हैं। इस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं जमीयत उलमा हिंद के सेक्रेटरी Abdul Hameed Nomani साहब। नोमानी साहब, किरण बेदी जैसे ही बीजेपी में ज्वाइन करे, अब आरएसएस के रंग में उन्होंने रंग दिया, उन्होंने बयान दिया कि आरएसएस जो है देश को जोड़कर चल रहा है।
देखिए, या, या तो उन्होंने आरएसएस को पढ़ा नहीं है या जो है वो राजनीतिक लाभ के लिए निराधार जो है वो बात कर रही है। आरएसएस ने देश को जो है वो बांटने का काम किया है। अगर उन्होंने सिर्फ गुरु गोलवालकर की किताब बंच ऑफ थॉट्स अगर वो पढ़ लेती तो उनको पता चल जाता कि जो है वो आरएसएस जो है क्या जो है वो सोच रखती है और उसकी आइडियोलॉजी क्या है और देश के जो है वो दूसरे मज़ाहिब के लोगों को, धर्मों के लोगों को वो किस जो है दृष्टि से जो है वो देखती है।
नोमानी साहब, ऐसे में सीएम पद की उम्मीदवार हैं किरण बेदी और अगर बीजेपी अपनी सरकार बना लेती है तो सीएम होंगी किरण बेदी। तो जिस तरह से वो आरएसएस के रंग में अभी से ही रंगती हुई नजर आ रही हैं, तो एक बहुत बड़ा सवाल है कि जिस तरह और जो डर बीजेपी से हमेशा रहा है अल्पसंख्यकों को, क्या वो किरण बेदी के राज में भी होने वाला है?
देखिए, ये अल्पसंख्यकों के लिए जो है वो समस्या तो पैदा हो रही है, जो है लव जिहाद के नाम पे, घर वापसी के नाम पे, धर्मांतरण के नाम पे, और जिस तरह बिहार में मुजफ्फरपुर के में जो घटना घटी है और दंगाइयों ने जिस तरह जो है निर्दोष लोगों को मारा है, घर जलाया है, तो इससे तो साफ हो जाता है। और जिस तरह की बोली और भाषा का प्रयोग हिंदुत्ववादी तत्व जो है वो कर रहे हैं, तो उससे तो बिल्कुल साफ हो जाता है कि ये लोग जो है वो क्या सोच रखते हैं और देश को किस दिशा में लेके जा रहे हैं वो।
ये माना जाए कि जो भी इस भगवा पार्टी से जुड़ता है वो आरएसएस के रंग में रंग जाता है और अब अल्पसंख्यकों को दरकिनार कर देता है।
देखिए, अल्पसंख्यकों का जहां तक मामला है, विशेषतः जो मुसलमानों का, तो इसको लेकर तो बहुत लोगों के जहन में जो है अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन यह है कि जब आदमी जो है वो पद पर होता है या जो है सर्विस में जो होता है, जैसे किरण बेदी थी, तो उस वक्त या जो आप पार्टी में जब थी तो उस वक्त लग रहा था कि वो बहुत बड़ी सेकुलर हैं, लेकिन जैसे ही उसने बीजेपी में एंट्री की तो जो है वो अंदर का जो है वो जहन जो है वो बाहर आ गया है।
तो बिल्कुल कहीं ना कहीं दरकिनार वाली बात अल्पसंख्यकों के लिए जो है वो एक अहम मुद्दा अभी भी बना हुआ है। और जिस तरह से सीएम पद की उम्मीदवार किरण बेदी ने आरएसएस को राष्ट्रभक्त या ये कहे कि राष्ट्र से जोड़ने की जो बात कही है, ऐसे में अल्पसंख्यकों के लिए एक चिंता का विषय जरूर है। कैमरा पर्सन अंकित कौशिक के साथ शगुफी खान, मुंसिफ टीवी, दिल्ली।